नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके चैनल पर मैं हूँ डॉक्टर अनमोल कुमार आज हम बात करेंगे गन पाउडर के बारे में एक ऐसी दवा जो वार रिमेडी के रूप में जाना जाता है जिहां दोस्तों गन पाउडर मुख्यता तीन कमपोनेंट्स के मिक्चर से बनता है इसमें दोस्तों कार्बन होता है, सलफर भी होता है और काली नाइट्रिकम भी होता है आप देखिए इसमें कि कार्बन और सल्फर जो है पॉलिक्रेष्ट के रूप में होमेपेथी में भी यूज होता है और खास तोर पर गन पॉडर जो है एक वार रिमेडी के रूप में इसलिए कहा जाता है इसे क्योंकि इसका जो उंड्स पर इन्फेक्टेड उंड्स पर जो इसका प्रभाव है वह काबिले तारीफ है और खास करके आप जब देखेंगे कि इस दवा का परियोग जो होता है वह सेप्टिक कंडिसन्स में या दवा ओस्टियो माइलेटिस जैसे लक्षन में कर्बनकल्स में या दवा गनोरिया सिफलिस में भी लाब पहुचाता है और दोस्तों या दवा टॉंसिल जब सेप्टिक टॉंसिल हो जाता है वहाँ पर भी प्रियोग होता है गन पौडर एक ऐसी दवा जो खास करके सेप्टिक उन्स को ठीक करता है आप देख पा रहे होंगे गन पौडर 3X एक ऐसी दवा है जो जोन कलार्क भी कहते हैं कि जब उन्होंने इसका खुद पर परिक्षन किया था तो उनको हर्पेज हो गया था उन्होंने इसे 2X में परियोग किया था और दोस्तों खास करके गन पौडर एक ऐसी दवा है जो ब्लड पौइजनिंग को और मुख तोर पर एक ब्लड पौइजनिंग को ठीक करता है ठीक करता है एक excellent blood profile के रूप में गन पौडर होमिपेथी में परसीद है क्योंकि यह चर्म रोग पर अपनी antiseptic ताकत से रोग ठीक कर देता है खून से होने वाले infection को दूर करता है खास करके वैसे घाव जिसमें bacterial growth होकर सडन की और जाने लगता है जो विसाक्त घाव हो जाते हैं उसे गन पौडर ठीक करता है इसलिए दोस्तों यह एक ऐसी दवा है जो खास करके septic cellulitis में septic and toxic injuries में जो विसाक्त घाव हो जाते हैं उसमें बहुत अच्छा लाब करता है cellulitis के cases में आप देखेंगे कि वह जब विसाक्ता की और जाने लगता है घाव जहांपर सेप्सिस होने का भी डर हो जाता है वो इसे लक्षण में भी gun powder देने से लाब होता है क्योंकि यह bacterial growth को रोक देता है यह infection को रोक देता है और घाव को धीरे-धीरे heal करने में घाव को भरने में यह दवा मदद करता है बच्चों में जिनमें tonsillitis बराबर देखने को मिलते हैं अगर वहां पर tonsill में घाव हो जाता है और घुले-धीरे वो सेप्टिव tonsill हो जाता है तो वहां पर भी gun powder देने से आराम होता है गनोरिया और सिफली जैसे लक्षनों में भी जहां पर मवाद आने लगते हैं उसमें दुरगन आने लगता है पस्ट फर्मेशन बहुत तीजी के साथ साथ जब बहुत ज़्यादा इंफ्यक्शन बढ़ जाता है वहां पर gun powder देने से लाब होता है दोस्तों यह दवा मुख तौर पर फिश्चूला में भी परियोग किया जाता है फिश्चूला में जब स्पूरेशन होने लगता है पस फर्मेशन अतधिक मात्रा में बस आने लगते हैं फिस्टूला से वहां पर अगर आप gun powder का परियोग करते हैं तो यह लाब करता है कुछ दिनों के लगातार पर परियोग के बाद ही आपको लाब दिखेगा क्योंकि मुख्य तोर पर विसाक्त घाव जो होते हैं वह बैक्टेरियल ग्रोथ उस पर पूरा हो जाता है बैक्टेरियल इंफेक्शन पूरा फैल चुका होता है उसे रोकने में समय लगता है इसलिए दोस्तों गन पाडर के परि इन से कट गया इनफेक्टेट आप अगर नहीं तलवार पुरानी तलवार चापू से अगर आपको कट गया वह घाव बन गया तो वहां पर एजे प्रिवेंटिव आपको गन पाडर लेने से उसमें इनफेक्शन नहीं होगा सैप्टिक की और वह घाव नहीं जाएगा वह सेप्टिक कूरण में तब्दील नहीं होगा इसलिए अगर गर प्रोडर को परियोग करते हैं तो यह ग्यार एक प्रॉत रोधलाइक्टिक परती रोधर की तरह काम करेगा और गवा को सैप्टिक होने नहीं देगा इस तरह से आप प्रियोग कर सकते हैं इसका बहुत सारा दोस्तों खास तोर पर septic cellulitis, septic and toxic injuries में इसको प्रियोग कर सकते हैं, इसलिए इसे war remedy के रूप में परसिद्ध किया गया है, क्योंकि पहले के जवाने में जब अतधिक war होते थो तलवार से कड़ जाता था, चाकू से कड़ जाता था, तीर लग जाता था, वहाँ पर septic ना हो जाए खाओ, इसलिए gun powder दे करके उसे ठीक किया जाता था, सेनिक को या warriors को, तो दोस्तों इसलिए इसे war remedy कहा जाता है, अब इसका डोज जान लेते हैं, ये जो gun powder दवा है, tablet के form में, ट्रैचुरेशन form में आपको मिलता है, gun powder 3X, और इस दवा का आपको दो-दो tablet तीन बार सुसुन पानी के साथ, खाना खाने के आदा गंटा के बाद लेंगे, तो आपको बहुत लाब होगा, मतलब कि दो tablet सुबर नास्ता के बाद, दो tablet दो पर खाने के बाद, नियमित आप इसका परियोग करेंगे, तो बहुत लाब होगा, ये जो बोतल आप देख रहे हैं, ये 20 गराम की बोतल है, और इसकी कीमत जो है, 125 रुपे है, तो आप इसका परियोग करके लाब उठा सकते हैं, धन्यवाद,